Good morning class 9. Today I am going to revise chapter The Story of Palampur from Economics. In this chapter you had read the topics overview, introduction, organization of productions, farming in Palampur and non-farming activities. तो सबसे पहले हमने ओवरव्यू में बताया था कि पालमपुर एक हाइपोथेटिकल विलेज है जहाँ का मेन एक्टिविटीज़ है फार्मिंग। एंड इसके अलावा यहाँ पे फार्मिंग के अलावा छोटे-छोटे मैन्युफैक्चरिंग भी होते हैं, जैसे डेयरी और ट्रांसपोर्टिंग का काम लिमिटेड स्केल पे होता है। एंड यहाँ पे हर वो रिसोर्स उपलब्ध है जो गांव की प्रोडक्शंस की ज़रूरत को पूरा कर सके। फिर इंट्रोडक्शन में हमने बताया कि पालमपुर अपने बड़े गांव, नज़दीकी बड़े गांव रायगंज से जुड़ा हुआ है, जो कि इससे तीन किलोमीटर दूर है, और अपना एक छोटा सा टाउन शाहपुर से ये वेल कनेक्टेड है बाई रोड, और उन रोड पे हर तरह की गाड़ियाँ देखने को मिलती है। इस पूरे पालमपुर में 450 फैमिलीज़ है अलग-अलग जाति के, जिसमें से 60 फैमिलीज़ अपर कास्ट के हैं, 150 फैमिलीज़ एस टी के हैं, एस सी के हैं यानी शेड्यूल्ड कास्ट के, और दो टू फोर्टी फैमिलीज़ फार्मर्स का है जिनके पास छोटी-छोटी ज़मीनें हैं। इसके अलावा इस गांव में एक दो प्राइमरी स्कूल और एक हाई स्कूल भी है, साथ ही साथ एक प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर भी है और प्राइवेट हेल्थ केयर सेंटर भी है। यानी इस गांव के माध्यम से प्रोडक्शंस को समझाने की कोशिश की जा रही है, यानी प्रोडक्शंस एक्टिविटी जितना है वो सब समझाई गई थी। एंड ये देखिए अगला टॉपिक जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शंस है, इसमें हमने बताया थे कि किसी भी तरह के प्रोडक्शंस में चार तरह के फैक्टर्स होते हैं, land, labour, physical capital and human capital. जिसमें हमने सबके बारे में बताया कि जब भी कोई प्रोडक्शंस करना चाहता है तो लैंड नेचुरल रिसोर्स के रूप में, चाहे वाटर हो, फॉरेस्ट या मिनरल्स के रूप में चाहिए। इसके अलावा लेबर यानी खुद मजदूरी करने के लिए, लेबर में दो तरह के लेबर हम बताए थे, एक स्किल्ड लेबर जो अच्छे कामों के लिए हो, स्किल्ड वर्क के लिए, और एक नॉन स्किल्ड लेबर जो छोटे कामों के लिए हो, लेबर वाला काम के लिए। एंड फिर फिजिकल कैपिटल में हमने दो तरह का कैपिटल बताया, फिक्स्ड कैपिटल और permanent cap, working capital. Fixed capital में क्या बताया, ये एक परमानेंट कैपिटल होता है जो लंबे समय तक यूज की जा सके, जैसे एग्जांपल यहाँ टूल्स मशीन दिख रहा है। वर्किंग कैपिटल में हमने क्या बताया कि प्रोडक्शंस के रिक्वायर्स के लिए जो तुरंत की ज़रूरत की चीज़ें हो, रॉ मटेरियल हो, जिसको तुरंत यूज कर लिया जाए, वो वर्किंग कैपिटल, जैसे पैसा उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद चौथा फैक्टर क्या है, ह्यूमन, यानी इन तीनों चीज़ फैक्टर अगर किसी के पास अवेलेबल है तो उसको यूज करने के लिए चौथा फैक्टर होना चाहिए खुद इंसान, तभी तो उसको प्रोडक्शन कर सकता है। और इन चारों में ह्यूमन सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बिना प्रोडक्शंस असंभव है। तो इन चारों को मिलाकर के ही कहा जाता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ फैक्टर या फिर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन।
तो अब आपका स्टार्ट होता है अगला टॉपिक फार्मिंग इन पालमपुर, जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे टॉपिक्स हैं। पहला यहाँ पे आपको दिख रहा है लैंड फिक्स्ड। हम बताए थे कि पालमपुर जैसे गांवों में क्या होती है कि आज़ादी के बाद ये गांवों की ज़मीनें सीमित थी। बाद में क्या की गई, इसे कल्टीवेबल बनाई गई, जंगलों को साफ करके, बैरन लैंड को उपजाऊ लैंड में कन्वर्ट करके, एंड फिर इस पर खेती की जानी शुरू की गई। हमने बताया था कि ज़मीन को नापने के लिए पहले क्या किया जाता था, बीघा और कट्ठा का यूज किया जाता था, पर प्रेजेंट में हेक्टेयर में ज़मीन को नापा जाता है। अब अगला तरीका है कि ये ज़मीन तो है सीमित है, तो इस सीमित ज़मीन पे प्रोडक्शन ज़्यादा कैसे हो। ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए हमने दो मेथड बताया था, पहला मल्टीपल क्रॉपिंग और दूसरा modern farming method. Multiple cropping में हमने बताया था कि एक ही ज़मीन पे यानी एक साल के अंदर दो से ज़्यादा फसल उपजाना, और इसको उपजाने के लिए सिस्टम क्या देखे थे कि पालमपुर में ऑलरेडी तीनों सीजन में फसल उपजाई जाती थी। रेनी सीजन में क्या था, गर्मी में खरीफ था, फिर अक्टूबर नवंबर के समय में सब्जी को उपजा ली गई जैसे पोटैटो, और फिर विंटर में रबी क्रॉप्स था। इसके अलावा पुराना जो सिस्टम था वो पर्सियन व्हील था इरिगेशन का, बट जब इलेक्ट्रिसिटी आ गई गाँवों में तो यहाँ पे क्या हुआ, ट्यूबवेल्स लगाई गई, कुछ सरकारों ने लगा लिया, कुछ प्राइवेट ट्यूबवेल्स लगा, जिससे प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हुई। दूसरा है मॉडर्न फार्मिंग मेथड, यानी मॉडर्न फार्मिंग मेथड में जो उपज है यानी यील्ड जो है वो ज़्यादा हो सके, इसके लिए मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। और ज़्यादा यील्डिंग के लिए ज़रूरी है मॉडर्न टेक्निक, जैसे ट्रेडिशनल सीड के जगह पे H by V seed, high yielding variety seed, tractor, fertilizers, tubewells, ये सब चीज़ें चाहिए ताकि प्रोडक्शन ज़्यादा हो सके। और इसी का नतीजा है, यानी ये जो रिजल्ट है मॉडर्न फैक्टर का, मॉडर्न फार्मिंग का, ये स्टार्ट हुआ था 1968 के ग्रीन रिवॉल्यूशन के बाद। और इसी की वजह से पंजाब, हरियाणा, यूपी जैसे राज्य आज गेहूं चावल के प्रोडक्शन में बहुत आगे हैं। अब यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि जो ज़मीन पे मॉडर्न फार्मिंग मेथड की जा रही है, क्या वो ज़मीन सर्वाइव कर पाएगा ज़्यादा दिन तक, ज़्यादा दिन तक जीवित रह पाएगा, यानी अच्छी रह पाएगी उपज उसकी। तो मॉडर्न फार्मिंग मेथड में जो फर्टिलाइजर्स और ट्यूबवेल्स जैसे चीज़ों का इस्तेमाल होता है, इससे ज़मीन की फर्टिलिटी डाउन होती है। केमिकल फर्टिलाइजर से सॉइल जाता है एंड ट्यूबवेल की वजह से वाटर टेबल डाउन होता है। फिर हमने बताया था इसमें कि जो लैंड है पालमपुर जैसे गाँवों में वो किस तरह से बटी होती है। तो परिवार के अनुसार यहाँ पे देखें कि जो 150 फैमिली जैसे हैं जो लैंडलेस है, जिनके पास ज़मीन है ही नहीं, और 240 परिवार ऐसे हैं जिनके पास दो हेक्टेयर से भी कम ज-, कम ज़मीन है, एंड 60 फैमिली ऐसे हैं ऊपर जात वाले जिनके पास दो हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीनें हैं। तो ये देख रहे हैं ज़मीन का बंटवारा।
तो अब यहाँ पे सवाल है कि इन ज़मीनों पे जो खेती की जाती है गाँवों में, उन गाँवों में मजदूरी करता कौन है? तो मजदूरी करने वाले यहाँ दो तरह के किसान हैं, एक वो जो लैंडलेस है, जिनके पास ज़मीन है ही नहीं, वो क्या करते हैं, दूसरे के खेतों में जाके काम करते हैं। और जो मीडियम फैमिली या जो स्मॉल फार्मर होते हैं वो अपने परिवार के साथ मिलकर ही क्या करते हैं, प्रोडक्शन खुद के लिए कर लेते हैं। एंड इन लेबरी करने वाले जो लोग होते हैं इनको मजदूरी के रूप में या तो कैश मिल जाता है या क्रॉप्स मिल जाता है। और कैश में भी लिमिट कैश पैंतीस या चालीस रुपया, जबकि गवर्नमेंट क्या अनाउंस किया है, कम से कम साठ रुपया। तो ये जो स्मॉल फार्मर खेती करते हैं, मॉडर्न खेती, उनके लिए उनको पूंजी चाहिए काफ़ी मात्रा में, क्योंकि बीज चाहिए, फर्टिलाइज़र चाहिए, और उसके लिए इनको पैसे कहाँ से मिल जाते हैं, बड़े किसानों से या ट्रेडर से। ट्रेडर भी वो जिनको प्रोडक्शन के बाद उन्हीं के पास जाके फसल बेचना है। एंड मीडियम और लार्ज फार्मर जो होते हैं क्या करते हैं, इनके पास जो इनकम आती है वो उस इनकम का बहुत बड़ा हिस्सा क्या करते हैं, सेविंग कर लेते हैं। और ये जो छोटे किसान होते हैं इन कर्जों की स्थिति में क्या होता है, फंस जाते हैं। हमने बताया था कि यदि फसल बर्बाद हो गई तो इन लोगों का क्या होता है, कर्ज के जाल में फंस जाते हैं। एंड जब प्रोडक्शन होती है, खेत से प्रोडक्शन हो जाता है, तो कौन किसान क्या कर पाता है, ये भी हमने लास्ट में बताया था कि जो छोटे फार्मर होते हैं उनके पास इतनी ही फसल उपजती है कि वो अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा कर सकें, वो भी साल भर बहुत मुश्किल से। जबकि मीडियम और लार्ज फार्मर जो होते हैं वो अपने सप्लाई के लिए भोजन को एकत्रित करके एक्स्ट्रा भोजन को मार्केट में सप्लाई कर देते हैं और कमाए गए पैसे को या तो बैंक में डिपॉजिट करते हैं या किसी फिक्स्ड कैपिटल में इन्वेस्ट करते हैं। अब ये देखिए अगला टॉपिक आप क्या क्या है, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़। और ये नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ में ये सारे एक्टिविटीज़ पालमपुर जैसे गाँवों में होती है। डेयरी, डेयरी आप जान रहे हैं, जानवरों को पालन पोषण करना, यानी मेन रूप से गाय भैंस का, और उसके दूध को जाके मार्केट में सेल करना। स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जो छोटा छोटा प्रोडक्शन करना, या कपड़े बना लेना, या बट्टा बना लेना, या फिर और भी बहुत से काम है प्रोडक्शन में। उसके बाद शॉपकीपर, शॉपकीपर तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने देखा था कि गांव की ज़रूरतें की जो चीज़ होती है, गांव में ऐसी दुकानें होती है जो एक ही दुकान में सारा सामान मिल जाता है, सब कुछ, एवरीथिंग, चाहे आपको बुक चाहिए, कपड़ा चाहिए या फिर दवाई, सब कुछ रखता है वो गाँव वाले। इसके बाद ट्रांसपोर्ट में मैंने क्या देखा कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दूसरे शहर से गांव को कनेक्ट करने के लिए रोड पे अपना ट्रांसपोर्ट लेके उतर जाते हैं ताकि इनकम हो सके। तो ये सब नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ है। और यदि आपके पास बुक है तो जो बीच बीच में ब्लू बॉक्स में पेज में दिया हुआ होता है उसमें किसी कैरेक्टर के बारे में एग्जाम्पल होता है, उन कैरेक्टर को आप ज़रूर पढ़ें तो टॉपिक ज़्यादा क्लियर होगा। एंड ये रहा इस चैप्टर का क्वेश्चंस। आपको ये ध्यान रखना है कि ये सारे क्वेश्चन जो हम देते हैं वेरी शॉर्ट होता है, एक से दो लाइन में बनने वाला या एक से दो सेंटेंस में बनने वाला। यहाँ पे देख रहे हैं आपको टोटल 18 क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं।
एंड इधर भी दिख रहा है कुछ क्वेश्चंस, यानी टोटल इस चैप्टर में का 24 क्वेश्चंस है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। अगर क्लिप आपने ध्यान से सुना, अगर उसका नोट्स को रफ में तैयार कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगी। जो नहीं बनेगा उसके लिए फिर स्कूल है, खुलेगा तो हम उसको सॉल्व करेंगे।